आज के इस वीडियो में हम लोग संविधान की सभी विशेषताओं से संबंधित सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे और ये सभी क्वेश्चंस किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, जैसे SSC हो या फिर रेलवे, इन सभी एग्जाम में पूछे गए ये सभी क्वेश्चंस है, तो इन्हें आप लोग कवर कर लीजिए। ये पॉलिटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो चलिए देखिए कि कौन-कौन सा क्वेश्चंस पूछा गया है। अगर आपके एग्जाम में ऐसा आता तो क्या आप ऐसा कर पाते? चलिए फर्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर होगा option number D Rajendra Prasad. First question का आंसर राजेंद्र प्रसाद होगा, यानी कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। सेकेंड है, भारतीय संविधान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह कई संविधान का मिश्रण है। जी बिल्कुल, हमारा जो संविधान जो बनकर के तैयार हुआ है फ्रेंड्स, ये बहुत सारे जो देशों का संविधान है उनसे लेकर के बनाया गया है। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, देखिए कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। आगे, भारत में कौन सा दिन संविधान दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए 26 नवंबर। 26 नवंबर को हम लोग यहाँ पे भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। आगे है, भारत का सर्वोच्च कानून किसे माना गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारतीय संविधान। हमारे भारतीय संविधान को ही भारत का सर्वोच्च कानून माना गया है। आगे है, भारतीय संविधान को संविधान द्वारा कब अंगीकृत और अधिनियमित किया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगर आप लोग प्रस्तावना पढ़ते होंगे या कभी पढ़े होंगे तो इस जो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी में लिखा गया है फ्रेंड्स, इनका जिक्र किया गया है, तो इसे आप लोग इजीली आंसर दे सकते थे अगर आप प्रस्तावना जानते हैं तो। ठीक है, आगे है, भारत के संविधान के मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि B R Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष या मसौदा समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है, आगे है, भारत के लिए सबसे पहले संविधान सभा का विचार किसने दिया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत बार रिपीट हुए हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि M N Roy. M N Roy ने ही भारत के लिए सबसे पहले संविधान सभा का विचार दिया था। ठीक है, आगे भारत की संविधान की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो अगर आपको पता हो तो भारत में जो संविधान के लिए जो पहली बैठक हुई थी फ्रेंड्स, उसमें जो है सच्चिदानंद सिन्हा को इनका बनाया गया था। किसको? सच्चिदानंद सिन्हा को। ठीक है, इन्होंने ही अध्यक्ष जो है अध्यक्षता की थी। आगे है, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे?
संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका right answer option number A, doctor Bhimrao Ambedkar. अभी जस्ट आपने ऊपर में इसी क्वेश्चन को किया। आगे भारतीय संविधान के निर्णय यानी कि निर्माण के लिए जो उद्देश्यों का कथन है उसको प्रस्तुत किया गया है किसने, किसके द्वारा? फिर से एक बार पढ़िए, भारतीय संविधान के निर्माण के दौरान किसने उद्देश्यों के कथन को प्रस्तुत किया? ये वाक्य जो दिया है किसने? इसका राइट आंसर होगा option number C, Jawaharlal Nehru ने। देखिए फ्रेंड्स, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है एग्जाम में, ठीक है। आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए और देखिए कि आपको किस तरह से क्वेश्चंस कर पाते हैं। आगे है, भारतीय संविधान के प्रारंभ के समय इसे कितने अध्यायों में विभाजित किया गया था? इसका right answer option number C, यानी कि 22 भाग, 22 भागों में जो है इनको विभाजित किया गया था। आगे है कि संविधान सभा के पहले सत्र का अध्ययन जो आयोजन है वो कब किया गया था? संविधान सभा के पहले सत्र का आयोजन कब किया गया था? इसका right answer option number B, यानी कि 1946 को। 1946 को ही पहली बार संविधान सभा का पहला सत्र आयोजन किया गया था। आगे है, संविधान सभा ने किस दिन भारत के राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था? इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है इनको अपनाया गया था भारत के द्वारा। आगे भारत का राष्ट्रीय प्रतीक भारत द्वारा सरकार द्वारा कब अपनाया गया था? इसका right answer option number C, यानी कि 26 जनवरी 1950 को। फ्रेंड्स, आपके लिए एच डब्ल्यू यानी कि होमवर्क है, जब आप लोग वीडियो देख लेंगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जाकर के कीजिएगा कि जो हमारा जो राष्ट्रीय प्रतीक है वो कौन सा है और वो कहाँ से लिया गया है, ठीक है। ये कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है। आगे यहाँ पे भारत का संविधान गणतांत्रिक है क्योंकि, क्यों गणतांत्रिक है बताना है आपको। इसका right answer option number D, इसमें कोई वंशानुगत घटक नहीं है। जी बिल्कुल, हमारे यहाँ पे कोई भी वंशानुगत घटक नहीं है, ठीक है। आगे है कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, स्टार लगा लीजिएगा अपना देश, इसका राइट आंसर होगा भारत, ठीक है। सबसे बड़ा संविधान किसका है? तो भारत का है, ठीक है। चलिए आगे, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जो भारत सरकार अधिनियम 1935 का आया था फ्रेंड्स, उन्हीं का सबसे बड़ा प्रभाव पड़ा है हमारे संविधान में, ठीक है। आगे है, भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ब्रिटिश संघात्मक प्रणाली जो है यही इन्हीं का जो है शासन व्यवस्था हम लोग अपनाते हैं, ठीक है, यानी कि अपनाया गया है। आगे है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च होता है?
इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर बी यानी कि संविधान। भारतीय राजनीति व्यवस्था में पूछा क्या गया है, भारतीय राजनीति व्यवस्था में जो सर्वोच्च होता है वो होता है संविधान। आगे भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संविधान का जो अभिभावक है, गार्जियन है फ्रेंड्स, वो सर्वोच्च न्यायालय है। आगे है भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र क्या है? ये तो सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए अठारह वर्ष। आज के इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन कि लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया? क्या बोला गया लिखित संविधान की जो अवधारणा है वो सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया, यानी कि कहाँ पे हुआ सब, सबसे पहले लिखित संविधान का। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए यानी कि फ्रांस। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको संविधान में जो भी इंपॉर्टेंट विशेषताएं थी, अर्थात जो भी क्वेश्चंस पूछा गया था वो सभी इंपॉर्टेंट था, मैंने करा दिया। उम्मीद है ये आपको रिवीजन या फिर ये प्रीवियस ईयर्स में आए हुए क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया कीजिए, क्योंकि हमेशा हम आपके लिए जो है टॉपिक वाइज क्वेश्चंस लाते रहते हैं। फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।